की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप इंडिया के अंदर अभी भी गूगल पे यूज़ कर रहे हैं और ऐसे में आपका गूगल पे काम नहीं कर रहा है, हालाँकि कुछ कम यानी कि कुछ देश हैं जैसे कि अमेरिका और सिंगापुर जो कि यहाँ पर जो गूगल पे सर्विस है वो बंद कर दी गई है, ठीक है, पर वहाँ पर कुछ फीचर्स अभी यहाँ पर चालू हैं। और ऐसे में बात कर लेते हैं इंडिया की। अगर आप इंडिया में रहते हैं और आपका गूगल पे काम नहीं कर रहा है तो उसे किस तरीके से आप सही तरीके से काम कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं या फिर आपके कोई भी अन्य प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तब आप किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं, या तो आपके अकाउंट से प्रॉब्लम होगी तभी नहीं होगा, अगर गूगल पे में कोई भी दिक्कत होगी तो आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आपको सर्च बार में लिख देना है गूगल पे। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गूगल और पे। जैसे ही लिखकर हम सर्च करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। हम यहाँ पर इंस्टॉल पर सिंपली क्लिक करेंगे। अब ये इंस्टॉल हमने क्यों किया, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि इंस्टॉल हम इसलिए करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि हम अपनी वाईफाई या फिर ब्लूटूथ हम यहाँ पर ऑन रह, रहने देते हैं। अगर हम कई बार गूगल पे में अपना पिन गलत डाल देते हैं या फिर आपका इंटरनेट इशू होता है, तब वहां पर आप 3-4 बार लॉगिन करने की कोशिश करते हैं, तब भी इस तरह की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो आपको शुरू से एकदम बिल्कुल नए सिरे से करना है और आप यहाँ पर पेमेंट कर पाएंगे। इसी के साथ में किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो video को कर दीजिएगा लाइक, चैनल पर नए हैं चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। इसी के साथ मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा किस तरीके से यहाँ पर ये वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ और आप देख पा रहे हैं ये हमारा यहाँ पर देखते ही देखते यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा, क्योंकि इस समय मैं अभी बरेली में हूँ तो जो कि स्पीड है वो काफ़ी अच्छी स्पीड मुझे यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। हम यहाँ पर सिंपली ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर से वेरीफाई कर लेना है, ठीक है। जो मोबाइल नंबर आपके बैंक खाते में अटैच है उसी मोबाइल नंबर से आपको वेरीफाई कर ले। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक बात को ये ध्यान रखना है, जो भी आप पहले ईमेल आईडी यूज कर रहे थे वो ईमेल आईडी को आप यहाँ पर चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी चेंज कर ली है। उसके बाद में हम एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। अब ये हमारा मोबाइल नंबर है, हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ गया है और इसने ऑटोमेटो वेरीफाई कर लिया है, ठीक है। तो अगर नहीं होता है तो आप यहाँ पर वेरीफाई कर लीजिएगा, ठीक है। मेरा वेरीफाई हो गया है। यहाँ पर ये पूछ रहा है कि हमसे कुछ परमिशंस मांग रहा है, जैसे कि लोकेशन, तो हम चलिए यस कर देते हैं।
उसके बाद में हमारे सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, तो हमें मिल रहा है ऐड bank account, ठीक है। इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपकी कौन सी बैंक है वो सबसे पहले हम बैंक यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर State Bank of India select कर लेता हूँ, कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में हमारे सामने आ जाता है परमिशंस मांग रहा है कि परमिशंस को अलाउ कर देना है, तो मैं चलिए अलाउ कर देता हूँ। एसएमएस के लिए भी अलाउ कर देता हूँ, ठीक है। और इस तरीके से आप करेंगे तो आपका अच्छी तरीके से जो अकाउंट है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद में आप यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। अगर आपको कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, something about warning it's the bank server please try again, ठीक है। तो ये होता क्या है एक्चुअली में जो बैंक होती है उसके सर्वर से रिलेटेड दिक्कत होती है, ठीक है। तो चलिए हम क्या करेंगे, एक बार यहाँ पर हम फिर से ट्राई करते हैं और ये प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। देख सकते हैं जो हमारा अकाउंट है वो यहाँ पर वेरीफाई हो गया। तो इसी तरीके की पहला, पहले जो थी वो मुझे दिक्कत आ रही थी, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है your UPI number will be link, ठीक है। तो हाँ, कंटिन्यू सिंपली हम इसी पर सिंपली क्लिक कर देंगे। आपको यहाँ पर बताया जा रहा है अगर आप पैसे हैं जो कि आप 5000 ही ट्रांसफर कर सकते हैं 24 घंटे तक, ठीक है। क्योंकि आपने नए सिरे से लॉगिन किया है तो इनकी ये पॉलिसी है, अगर कोई भी व्यक्ति नए सिरे से register करता है तो उसे 24 घंटे तक 5000 रुपये ही ट्रांजैक्शन करने की अनुमति दी जाती है, ठीक है। उसके बाद में आप लाख दो लाख भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अगर इस गूगल पे को चलाना है तो इनकी पॉलिसी को तो मानना ही पड़ेगा। तो हम यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करने के बाद जो हमारा अकाउंट है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। चेक बैलेंस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमसे यूपीआई पिन डालने के लिए बोला जा रहा है, तो चलिए हम यूपीआई पिन यहाँ पर एंटर कर देते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर यस पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। अब जो हमारा बैलेंस है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। तो हो सकता है शायद आपको ना दिखाई देता हो, पर यहाँ पर जो बैलेंस है मेरा यहाँ पर शो हो चुका है, ठीक है। तो मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ। इसी प्रकार से मैं यहाँ पर चलिए गूगल पे को फिर से ओपन कर लेता हूँ। मैं अपना दूसरा bank account है वो भी मैं आपको यहाँ पर ऐड करके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर पंजाब नेशनल bank account को यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। आप यहाँ पर देखेंगे और ये अकाउंट भी हमारी बैंक का जो अकाउंट है, जो गूगल पे में हमने यहाँ पर ऐड किया है, वो भी यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। ये पूछ रहे हैं कि आप यहाँ पर यूपीआई जो पिन है वो आप क्या सेट करना चाहते हैं? तो नहीं, हमारा जो पहले था हम वो ही रहने देना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं चलिए यहाँ से बैक कर देता हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर बैक कर दिया। उसके बाद में हम यहाँ पर चेक बैक बैलेंस पर सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें मिल जाता है अपना यूपीआई पिन डालने के लिए, तो हम यहाँ पर अपना यूपीआई पिन एंटर कर देते हैं और यस पर हम सिंपली क्लिक करते हैं तो जो हमारा बैलेंस है वो भी यहाँ पर शो हो जाएगा। तो इस तरीके से तो भैया आप, अगर आपको इस तरीके की प्रॉब्लम आती है सर्वर से रिलेटेड या फिर आपकी अकाउंट से ही रिलेटेड दिक्कत हो सकती है, अगर इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो इस तरीके से तो आप सॉल्व कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया, ठीक है। अपनी ईमेल आईडी को चेंज करके देख लें, ईमेल आईडी से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं और नए सिरे से आप अपने यानी कि या तो गूगल पे को डिलीट कर लीजिएगा या आप उसे अनइंस्टॉल कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने गूगल पे को शुरू कर सकते हैं और इस तरीके की जो प्रॉब्लम है आ रही है तो आप इस तरीके की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। Video अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।